बगा साथ बहुत बहुत शुक्रिया सर आज अपना समय हमें देने के लिए पहले तो ज़रा समझाई है जो फ्राइडे का डेटा आया है थोड़े मिक्स संकेत दिख रहे हैं क्योंकि नई जॉब्स अनुमान से कम जोड़ी हैं अमरीकन एकॉनमी में और जो फेड के जो आंक्रे हैं जीडिपी ग्रोथ इस साल धाई प्रतिशत की देख रही है उनको तो कहीं दूर दूर तक स्लोडाउन नहीं है अमरीकन एकॉनमी में ये जो जॉब्स डेटा आता है ये क्या दर्शा आता है कि नई नोकरियां कितनी आ रही हैं तो एक लाख पैंसट हजार नई नोकरियों की उमीद थी अगस्त के महीने में वो रिपोर्ट हुआ है एक लाख बैयालिस हजार अब ये इस डेटा में इशू ये है कि ये डेटा काफी इनाक्यूरेट रहता है और अगले दो महीने में डेटा नीचे जाता है ये हमने देखा है पिछले दस महीने में तो ये कहां से ओवर एस्टिमेशन आ रही है मॉडल्स बिगड़े हुए है बट इसके साथ एक ओर डेटा पॉइंट आता है दीप जो होता है अनिम्प्लाइमेंट का बेरोजगारी का वो बेरोजगारी का डेटा एक्चिली जुलाई में 4.3 से अगस्ट में 4.2 पे आ गया तो बेरोजगारी का अंकड़ा बहतर रहा एकॉनमी के मुकाबले और साथ में नौकरिया जो थी एक लाख 42 अजार नौकरियां एस्टीमेटेड है के वो आई है अमरीका की एकॉनमी में तो स्लो डाउन नहीं है मार्केट क्यों विचले था है तीन मुलभूत कारण है एक मार्केट को डर है के फेड ने कहीं गाड़ी तो नहीं छोड़ दी जुलाई में क्या कट करना चाहिए था अब यह 18 सेप्टेंबर को कट करेंगे कट का जो इंपैक्ट आता है उसको 9 से 12 महीने इंपैक्ट लगता है आने में एकॉनमी में तब तक यह गाड़ी पटरी से तो नहीं उतर जाएगी अमरीकन एकॉनमी की यह सेंट्रल रिस्क लग रहा है मार्किट को दूसरा बड़ा रिस्क है येन कैरी ट्रेट का जो हमने 5 अगस्त को पिछले महीने देखा था एक हफ़ता काफी गिरावट रही मार्किट में तो एक बहुत बड़ी पोजीशन है लगवग एक ट्रिलियन डॉलर्स का इस्टिमेट है जहां पे येन में बॉर्विंग की गई है तो शॉर्ट येन है और लॉंग मैगनिफिसेंट सेवन ये बिग टेकनोलिजी शेर जो अमरीका के हैं तो इनको इन शेर्स को अभी विक्वाली हो सकती है और क्योंकि तीसरा ये कारण है कि ये कॉंसेंट्रेटेड है शेर्स अमरीकान मार्किट के बहुत बड़ा एक प्रपोर्शन इन मैगनिफिसेंट सेवन से है ग्रोथ में भी और साथ में मार्किट को उठाने में भी तो जब ये गिरते हैं तो पूरा मार्केट गिर रहा है, हमने देखा पिछले आफ़ते नास्टेक 5% से जादा गिरा, S&P 500 4% से जादा गिरा, डाउ क्योंके old economy है, जादा स्थिर इंडेक्स है, इतना बड़ा उसमें magnificent 7 का हिस्सा नहीं है, वो थोड़ा स्थिर था, इतना नह भी बाकी है, वो निकलने को आना है, और तीसरा आपका concentration risk जो है अमरीका में, इसके सामने बहुत जबरदस्ट पैसा side में पड़ा हुआ है, और पिछले तीन हफतों से लोग American market से पैसा निकल रहे हैं, 8 से 10 billion dollar हर हफते निकले जा रहे हैं, तो ये market side lines पे पैसा खड़ा लाए हम उतर पड़ेंगे, तो इसलिए जादा उमीद नहीं है कि इससे जादा और correction नीचे जाएगा, बाकी market का कोई कहने ही सकता, लगवग दी पिछले 10 सालों में औसतन ऑगस्ट के high से September में 5% नीचे आता है American market, वो तो हो गया, वो पहले हफते में market में कमाल दिखा दिया तो इसलिए उपर नीचे उपर नीचे market दिखेंगे, traders के लिए अच्छा मौका है अगर आप बना सकते हैं पैसे, investors के लिए मौका है, जो बना हुआ है वो बना रखी है, और नया पैसा धीरे धीरे करके लगाया जाएगा. करबगा साब, ये तो obvious है कि September में rate cut हो रहा है, दो सवाल सर, एक तो क्या अभी भी one quarter percent rate cut होगा या आधे percent का rate cut होगा, और फिर अब यहाँ से कितने rate cut होने वाले, क्योंकि एक report आई over the weekend, वो कह रही थी कि अगली पांच policies में लग रहा है कि rate cut होंगे लगातार? हाँ जी, rate cut तो होंगे, दूसरा सवाल असान है कि rate cut होंगे, अब 2550 में सोच चल रही है दीप, क्यों 50 नहीं करना चाहिए, एक तो ये दरशाएगा कि जुलाई में इन्होंने miss किया chance, और FED की reading खराब थी market की, दूसरा ये panic करेगा market को, कि FED 50 क्यों लेके आ रहा है, क्या क कुछ गरबर है, जो हमें अभी प्रतीत नहीं हो रही, और ये 50 basis point काट के आ रहे हैं, तीसरा बहुत एहम मुद्दा रहता है, कि इन्फलेशन अभी जो गिरी है, और धाई प्रतीशत के करीब है अमरीका में, 2.6 ले लिजिए, वो कहीं लोट के ना आ जाए, तो सारा जो इ इन्होंने rate नहीं बढ़ाए और काटे भी नहीं, वो सब का फिर मामला खराब हो जाएगा, और चौथा एक बहुत बड़ा कारण है, कि quantitative tightening, bond purchase के तोर पे नए bonds नहीं purchase कर रहे हैं, Central Banks दुनिया भर में, तो एक tightening bond market से तो आ रहा है दीब, जो के equal होता है rate hike का, तो वहाँ पे पी आपको थोड़ा सा action हो रहा है, तो मिला जुला रुज़ान है, इस माहौल में, मुझे लगता है 25 पे ही कायम रहेंगे, और फिर नवेंबर में देखेंगे, अगर जरूरत पड़ी, नवेंबर में 50 कर सकते हैं, कि और डेटा का, और तब तक American election भी निकल जाएगा, तो अभी election के चलते भी issues आते हैं, कि Trump बोलते जा रहे हैं, कि rate cut मत करियेगा अभी, हम इसको political decision सोचेंगे, फेड कह रहा है कि हम political influence में नहीं आते, जो हमें ठीक लगेगा monetary policy से, वही हम करेंगे, तो ये भी एक असमंजस है, तो जरूर फेड के governor, वालर जो है, क्रिस्टोफर वा बट वो मुझे लगता हांसला अफजाई कर रहे थे markets की, बनिस्पत इसके के असली में 50, क्यूंकि आप अभी तक restrictive policy में थे, एकदम से आप accommodative बन रहे हैं, पिछली बारी आपने कहा कि balance में है, और growth की तरफ अब हम aggressor होंगे, एकदम से growth की तरफ आप 50 basis point लेके आएंगे, तो थोड़ा सा आपका credibility कम होता है, और market में panic हो सकता है कि क्या हमने miss किया जो इनको देख रहा है, और ये तेजी से rate cut कर रहे हैं, बाकी रही बात rate cuts के series की अभी जो market factor in कर रहा है, 1.25% इसी साल में, 2024 में, वो में ख्याल से थोड़ा जादा है, 75 से 100 मुझे लगता होगा, क् क्योंकि ऐसी कोई economy में गड़बढ आती, अभी तक नहीं देख रही है, और अगले तीन महीने में ऐसा नहीं है, कि US economy क्लिफ से गिर जाएगी, दूसरा, एक साल में लगभग, डेड़ से 2% rate cut की, पूरी गुंजाईश, market ये factor in कर रहा है देख, बागा साब, at least एक चीज है सर, जरह इसके बारे में बता है, अल्मूस्ट डेड़ साल के निचले सर पर अबदाम आ गए है, जो speculative प्रीमिया था, funds का जो positions रहता है, वो काफी हानी में आए दीप, और इसलिए इतना तेज मूव देखा, 10% का मूव, सेप्टेंबर में ही आते हुए, इतनी तेज डाउन है, यह सब दर्शार है, इसके सामने OPEC Plus ने दीप क्या action लिया है, उन्होंने जो October में बढ़ाना था अपना production, वो उन्होंने दो महीने से आगे कर दिया है, पुस्पॉन कर दिया है, तो अब December में वो देखेंगे के production और बढ़ाना है के नहीं, क्योंके market over supplied है, supply inflation हमें आएगा अंकड़ा, थरस्टे को, गुरुबार को हमारा CPI का अंकड़ा आएगा, हमारा problem यह है कि जो pump पे prices नहीं काटे गए, तो जो commodities के importers हैं, paint company हो गई, tire company हो गई, जो भी pet cam में downstream companies हैं, उनको जरूर फाइदा है, कि उनको कम कीमत पे तेल मिल रहा है, दुनिया भर से, बट main retailer को अभी तक फाइदा नहीं हुआ, तो वो बात चल रही थी कि शायद सरकार कोटावती करेंगे, बट इस से क्या है, refiners के margins जो हैं, वो बहुत बढ़ गए हैं, क्योंकि 10 dollar अगर तेल गिरा है, आप सोचिए कितन उसी लेवल पे बेच रहे हैं, तो अभी कटावती नहीं आई, उस से फिर रहत inflation में तुरंट आनी शुरू हो जाएगी, जब सरकार काटेगी डीजल और पेट्रोल के दाम, और गैस के दाम, दूसरी बात जो एहमियत रखती है, कि हमारा correlation बहुत strong है, क्योंकि 100 billion से जादा ह हमारा तेल का आयात होता है, तो जैसे ही तेल की कीमत गिरती है, प्रती डॉलर हमने देखा हमारा GDP को प्रोटसाहन मिलता है, तो भारत के लिए बहुत अच्छा है, overall, हमारी economy के लिए अच्छा है, अगर तेल की कीमतें इस तरह से नीचे रहें दी.